नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज मैं बना रही हूँ सीजनली paratha. इस समय मक्के का सीज़न चल रहा है, भुट्टा। तो भुट्टा भून करके तो हम लोग खाते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। मैं सोची कि क्यों ना आज इसकी एक बेहतरीन रेसिपी बनाई जाए। आलू के पराठे, प्याज के पराठे और गोभी के पराठे वगैरह वगैरह पराठे तो हम लोग खाते रहते हैं, पर आज खाइए मक्के के पराठे। और अगर ये मक्के का paratha आप सभी को पसंद आएगा तो क्या करना है, वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे होंगे तो सब्सक्राइब। ये paratha बहुत अच्छा लगेगा, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस, बनाने में बहुत ही आसान, बहुत कम सामानों में, बिना झंझट के झटपट बनाइए और झटपट खाइए गर्मा गर्म। तो ये है इसके इंग्रेडिएंट्स। मक्का, ये है लहसुन छिला हुआ धुला हुआ, ये है हरी मिर्च धुली हुई, ये है अदरक छिला हुआ धुला हुआ, ये है प्याज छिला हुआ धुला हुआ, ये है तीन मकई यानी कि तीन भुट्टा जिसका छिलका हम उतार लिए हैं। ये बॉयल नहीं है, कच्चा है, इसके दाने हम निकाल लेंगे। कच्चे मक्के के भी दाने निकालने आसान होते हैं, ज़्यादा दिक्कत नहीं होती इसका दाना निकालने में। थोड़ा सा तो भाई अब कोई भी काम बिना मेहनत का तो देखिए कोई काम नहीं होता है, तो उसी तरह से है, थोड़ा बहुत तो मेहनत लगता ही है। तो ये दाना निकल गया है, निकाल करके फटाफट से इसको हम बॉयल नहीं करेंगे, इसे हम फ्राई करेंगे। तो ये है, गैस ऑन कर दिए हैं, इस पर रख दिए हैं कढ़ाई। कढ़ाई गर्म हो गई है, इसमें लिए हैं हम थोड़ा सा सरसों का तेल, बहुत कम, ज़्यादा नहीं, क्योंकि जब इसे हम भरेंगे तो ऑयल बहने लगे, मतलब आटा की गोली से निकलने लगा इस, क्योंकि मकई जो है ऑयल सोखता नहीं है, बस इसको सिर्फ मुझे फ्राई करना है। तो इसको हम फ्राई कर लेंगे धीमी आंच पे, थोड़ा सोनपन आ जाए और ये पक जाए पर जले ना। अब ये हो गया है, इसको चला देंगे थोड़ा सा। अब ये हो चुका है तो इसको ढक देंगे और ढक करके छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए, तब उसको हम पीसेंगे। अब हम ले लिए हैं गेहूं के आटा एक थाली में, और ये है दो चम्मच बेसन, एक कटो दो कटोरी है, छोटी छोटी कटोरी से आटा है और दो चम्मच भर करके बेसन है। टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, थोड़ी सी अजवाइन क्रश करके ऐड कर देंगे। ये है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी की जगह पे धनिया के पत्ते भी मिक्स कर सकते हैं, पर मेरे पास अभी धनिया के पत्ते नहीं थे तो कसूरी कसूरी मेथी भी बहुत अच्छा बेस्ट ऑप्शन होता है। तो कसूरी मेथी, थोड़ी सी मोयन, रिफाइंड ऑयल का मोयन, इसको खूब अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मिक्स करके एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे paratha बनाने के लिए, जिससे हम paratha हमारा अच्छी तरह से बन सके। तो इसको हम पानी के द्वारा, नॉर्मल वाटर, जैसे रूम टेम्परेचर पर जो पानी होती है उसी से गूँथना है, गर्म नहीं। हम ये मिर्ची पाउडर और हल्दी डालना भूल गए थे, तो थोड़ा सा गूँथ लिए, उसमें पानी ऐड कर दिए, उसके बाद हल्दी और मिर्ची भी डाल दी। इससे क्या होगा कि paratha जो आटे का फ्लेवर है उसमें भी वो कलरफुल हो जाएगा फर्स्ट तो, और सेकंड थोड़ा सा चटपटा सा हो जाएगा।
तो मेरा मकई भी भून करके ठंडा हो करके अब रेडी हो चुका है पीसने के लिए। इसको हम ले लेते हैं मिक्सी जार में, इस तरह से ये हो गया है। इसको ले, और हाँ मकई को ना कोशिश करना चाहिए कि धुले ना, मकई को धोना नहीं चाहिए। धोने से क्या होता है कि इसमें फीकापन आ जाता है, तो इसलिए मकई को धोना नहीं चाहिए। और उसका जो डस्ट होता है वो खुद ब खुद थाली से ऐसे फटक देंगे तो हो जाएगा। ये है प्याज जो था, बारीक प्याज कटिंग कर लिए हैं, हरी मिर्च, और ये है अदरक और लहसुन, इसको हम ग्रेट कर लिए हैं। जो परात में, जो प्लेट में पहले से सब्जियां थी उसको हम कटिंग पटिंग कर लिए हैं। अब इसी में जो हम इसको पीस लिए हैं मकई को, मक्का को जो पीस लिए हैं उसको इसमें हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। कर तो ये भी सकते थे कि दूसरे बाउल में मकई को ट्रांसफ़र करके इन सारे इंग्रेडिएंट्स को उसमें मिक्स कर सकते थे, पर एक बर्तन बच गया ना धोने से, इसलिए बड़ा बर्तन तैयार हो जाता है धोने के लिए जो हम लोग रायता फैलाते हैं। तो इसी में हम पलट लिए, मिक्स कर लेंगे। अब इसमें भी हम थोड़ी सी नमक ऐड करेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि आटा में भी और थोड़ा सा चाट मसाला लिए हैं। अगर यहाँ पे आमचूर पाउडर होता तो वो भी ठीक होता। नींबू हम मिक्स नहीं कर सकते क्योंकि बैटर को गीला नहीं करना है, तो आ, हम चाट मसाला लिए हैं क्योंकि अमचूर पाउडर यानी खटाई मेरे पास थी नहीं, तो चाट मसाला भी बेस्ट ऑप्शन होता है किसी चीज़ को चटपटा बनाने के लिए। और अगर पसंद है तो अपने मर्जी के जो हम मिर्ची लिए, हरी मिर्ची, वो काफ़ी तीखी है, तो अब अगर आप लोगों का मन है तो ऊपर से लाल मिर्ची पाउडर और बेसिक मसाले मिक्स कर सकते हैं। पर बहुत ज़्यादा मसाला मिक्स कर देने से क्या होगा कि जो मकई का टेस्ट है और जो प्याज, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन का जो फ्लेवर है वो कम हो जाता है। तो इसलिए हमें इसका फ्लेवर को, इसके फ्लेवर को मतलब इसके फ्लेवर को महसूस करना है, इसलिए हम ज़्यादा मसाला नहीं मिक्स करेंगे। तो अब हमारा सब कुछ आटा भी रेडी हो गया है, बैटर भी रेडी हो गया है, तो फटाफट से पराठे बेलना शुरू करते हैं और सेकना शुरू करते हैं। जब जब किसी भी चीज़ के कोई भी डिश हम बना रहे होते हैं, तो जैसे मान लीजिए पनीर ही बना रहे हैं, तो पनीर जो भी सब्जी है, जो जी मतलब जो चीज़ है, जैसे पनीर है, कटहल है, गोभी है, जो मेन इंग्रेडिएंट्स है उसके मुताबिक मसाले कम रखना चाहिए, तभी तो उस चीज़ का फ्लेवर आएगा, नहीं तो उस चीज़ का फ्लेवर दब करके रह जाता है। इसलिए इसमें हम ज़्यादा मसाले मिक्स नहीं किए हैं। अगर आप लोगों का मन है तो गरम मसाला मिक्स कर सकते हैं, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर भी मिक्स कर देते हैं, कर सकते हैं। पर मेरे घर में मिर्ची बहुत कम खाया जाता है, तो हरी मिर्च काफ़ी तीखा करने के लिए है, तो इसलिए हम ज़्यादा मिक्स नहीं किए हैं। आटा में भी मिर्ची है तो बहुत ज़्यादा तीखा कर देंगे तो बच्चे नहीं खा पाते हैं, खुद भी नहीं खा पाते, मैं खुद भी नहीं खाती हूँ। अब इसे हम इस तरह से फोल्ड करके इसकी डिज़ाइन इसका देखिए कितना सुंदर हम बनाए हैं। तो इस तरह से बना सकते हैं, क्योंकि गोली बना करके ना उस फट जाएगा। तो paratha का तो मोस्ट पॉइंट यही होता है, मोस्ट पॉइंट paratha का यही होता है, paratha या भरी हुई पूड़ी फटे ना। अगर वो फट गया तो फिर वो तो फिर तो कारीगरी में कमी हो जाएगी, फिर वो आप आर्टिस्ट नहीं हैं। आपके आर्ट की एग्ज़ाम तभी है मतलब आप अपने आर्ट को, अपने एग्ज़ाम को तभी पास कर सकते हैं जब आपका paratha या भरी हुई पूड़ी फटे ना। तो ये देखिए मेरा बिल्कुल नहीं फटा है। तो इस तरह से इसको भरना है ताकि फटे ना। और बेलन को भरने के बाद बहुत ज़्यादा दबाना नहीं है। अगर आप कर, ऐसा भी कर सकते हैं कि रोटी को खूब पतला बेल लीजिए, जैसे रोटी बनाई जाती है, मोटा न रखिए और उसमें भर करके हाथ से ही प्रेस करके दबा दीजिए और उसको बेलिए नहीं तो भी नहीं फटेगा। और नहीं तो मेरी तरह से कर सकते हैं इस तरह भी, पर कोशिश करना चाहिए कि फटना नहीं चाहिए, नहीं तो उसका बैटर भी बाहर निकलने लगेगा, फिर वो मज़ा नहीं आता। जो फट जा, जो बंद रहने पे होता है ना, फिर फट जाता है तो अच्छा नहीं लगता है। तो इस तरह से हम बेल लिए हैं। अब इसको हम सेक लेते हैं। दो बेले हैं, दो ही सेक के दिखाएंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है इसलिए, और इतना तो समझ में आ ही जाएगा। और आप लोग भी इस पराठे को बना करके ज़रूर खाइएगा और बच्चों को भी खिलाइएगा, सभी को सभी को खिलाइएगा, फुल फैमिली विथ फैमिली के साथ खाइएगा, इंजॉय कीजिएगा। बहुत अच्छा रेसिपी है और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिएगा, दूसरों को बताने के लिए, बहनों को बताने के लिए, बेटियों को बताने के लिए, भाभी ननद, फ़ोन पे बात होती है ना, आज तुम क्या बनाई, आज तुम क्या बनाई, तो उसमें इसको शेयर कर लीजिएगा कि Recpe'sranismita के चैनल को देखिए, सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ पे अच्छे अच्छे डिश बनते हैं, रेसिपीज बनते हैं, आप लोग भी बनाइए और अपने फुल फैमिली को बना बना करके खिलाइए पिलाइए और फैमिली का वो तारीफ़ सुनिए। देखिए पराठे किस तरह से फूल जा रहे हैं। अगर ये फट जाता ना तो फूलता नहीं, इसमें पराठे को फटना नहीं चाहिए। देखिए paratha बहुत अच्छा खूबसूरत येलो सा बहुत खूबसूरत paratha बन करके रेडी हो गया है। मैं बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू भी आ रही है, पर खुशबू का एहसास तो सॉरी मैं नहीं करा सकती ना। और अब ये है चटनी, ग्रीन चटनी, ये है हरा मिर्च, हरे मिर्च की चटनी हम बनाएंगे। लहसुन, नींबू, अदरक, अजवाइन, सरसों, नमक, इसकी हम चटनी बनाते हैं। तो आप लोग तो बोलेंगे कि हेडिंग में वो क्यों लिखा, थोड़ा सा ऐसे ही लिख दी मैंने, पर ये तो है हरी मिर्ची की चटनी। इसे हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे, बहुत कम ऑयल में, ज़्यादा ऑयल नहीं लेंगे। इसको सेलो, इसको सेलो फ्राई करेंगे हम। और इसकी चटनी, ये चटनी स्टोर करने लायक होती है, जो अभी हम बनाएंगे जैसे, तो ये चटनी स्टोर कर सकते हैं। इसको इसमें जिस तरह से हम बनाएंगे, पहले क्यों बताएं, आगे वीडियो में देखिएगा। तो इसको रख सकते हैं धूप में, धूप में रख दीजिए, जब तक ये चटनी ख़त्म नहीं होगी तब तक ख़राब नहीं होगी। या फ्रिज में, फ्रिज तो हर घर में, तो फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं, ये चटनी ख़राब नहीं होती। इस तरह से इसमें हम सारी मिर्ची ले लेंगे। अब इसमें हम सब कुछ मिक्स कर देंगे। नमक, नमक थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए। ये है अजवाइन, सरसों, लहसुन, अदरक। अदरक को काट दे रहे हैं, कटिंग कर दे रहे हैं। और ये है नींबू, नींबू का रस इसमें इसी वक्त निचोड़ देंगे, ताकि हमें पानी, कम से कम पानी यूज करना है, ज़्यादा पानी यूज नहीं करना है। तो इस तरह से नींबू का रस निकाल लेंगे ताकि इसमें का बीज हमें निकालने में आसानी हो। बीज निकाल लिए, अब इसको हम इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए बस इतना ही पानी मिक्स करेंगे, ज़्यादा नहीं।
इस तरह से ये पीस लिए हैं। अब इसको हम इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि जब रखना होगा तो रखने में आसानी होगी। इसमें हम भून करके मिक्स करेंगे आधा चम्मच, क्वांटिटी के अनुसार आधा चम्मच हल्दी। तो ये चटनी बहुत अच्छी लगती है, आप लोग भी इसे ट्राई कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट एपिसोड में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए be safe, be alert, thank you. ये मक्के की paratha और चटनी मिर्ची की बनकर के रेडी हो गई है। आप लोग भी इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा।